हेलो काईज, वेलकम डू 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 चनल और कि सैमसंग के फ्लेक्शिप फोन सभी को पसंद रहते हैं में को भी पसंद हैं, आप लोको को भी यहाँ पर पसंद हूंगा लेकिन बात एक जिगे पर अटक जाती है, कि वो काफी ज़दा एक्स्पेंसिव रहते हैं अगर सैमसंग का फ्लेक्शिप नया स्मार्टफोन हम देखते हैं, तो साथ हजार, सतर हजार, असी हजार ऐसे हमारे माइंड में आपर तिंकिंग आती है लेकिन सैमसंग आपको एक फ्लेक्शिप फोन यहाँ पर आप बोल सकतो, फ्लेक्शिप फीचर्स के साथ में बहुत ही कम प्राइस पॉइंट पर जो है, एक फोन लाके देने वाले इंडियन मार्किट्स में है, जिसका नाम रहने वाले है, सामसंग गलक्सी S10 लाइट, इस इस चली वीडियो स्टार्ट करते हैं, सबसे बहुत कर लेते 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 हैं, सबसे बहुत कर काफी कमाल का है as well as यहाँ पर जो frame है वो भी आपको aluminum की देखने को मिलेगी तो build quality, in hand feel और सारी चीज़े जो आपको flagship grade की Samsung S10 light में देखने को मिलेगी डिस्पे के बारे में बात करें जो के फोन का highlighting feature है यहाँ पर आपको 6.7 इंच का एक infinity o display देखने को मिलेगा, वो भी full HD plus resolution के साथ में अच्छी चीज़ यह कि यहाँ पर भी Samsung ने super AMOLED display इस्तिमाल करें और Samsung के display आप सभी को पता है world के सबसे best होते हैं और यह phone में भी काफी अच्छा यहाँ पर आपको screen to body ratio देखने को मिलेगा, bezels काफी कम देखने को मिलते हैं, so all in all यह phone का जो display रने वाला है, वो भी आपको flagship grade का ही देखने को मिलेगा, so guys RAM and storage के बारे में बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर इंडिया में एक ही विरेंड में देखने को मिलेगा, 8GB की RAM 128GB storage के साथ में, flagship phone में जनरली आपको higher mid-range वाले phone रहते हैं, तो उसमें आपको जो फ्रोसेसर ठीक ठाक से देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर यह phone में आपको snapdragon का 855 देखने को मिलेगा, जोके 7NM technology पर बेस्ट है, Adreno 640 का GPU भी देखने को मिल जाता है, तो आपको एक्दम flagship grade की यहाँ पर performance मिलेगी, और Exynos के processor से आप यह बार बज़ गए, और snapdragon 855 कमाल का chipset है, चाहिए वो gaming की बात करो, डिट्यूडे टास्क की बात करो, जो आपको flagship यहाँ पर आपको experience देखने को मिलने वाले हैं, camera's के बारे में बात करें, जोके again यह phone का heading feature है, back में यहाँ पर आपको triple rear camera का setup मिलता है, 48 megapixel का आपको primary sensor मिलता है, 12 megapixel का आपको ultra wide lens मिल जाता है, और 5 megapixel का आपको macro lens देखने को मिलता है, और आपको बता दू, यह price point पर Samsung ने OIS जैसा feature यहाँ पर यह phone में include करा है, जोके काफी बढ़िया बात है, 4K video recording का आपको 32 megapixel का selfie camera मिलेगा, जूके selfie camera से भी आप 4K video recording तक के यहाँ पर support कर सकते हो, जूके मेरे इसाफ से काफी जबदस बात है, on-purpose camera अच्छे लग रहे हैं, और reality में भी आपको यह phone के जो आपको जब performance से camera की, काफी जबदस देखने को मिलेगी, Android version और UI के अगर हम बात करें, तो out to the box आपको Android 10 देखने को मिलेगा, as well as यह भी आपका 1 UI 2 पे यहाँ पर run करने वाल है, क्योंके काफी clean interface अभी फिलाल करें देखने को मिल रहा है, census के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको सारे sensor देखने को मिल जाएंगे, including in display fingerprint scanner मिलेगा, face unlock का भी feature देखने को मिलेगा, और Samsung Pay का भी यहाँ पर आपको option देखने को मिल जाएगा, पिटिलाइफ के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी आपको कोई tension की जरुरत नहीं है, क्यों यह यहाँ पर प्रोवाइट कर यहाँ पर यह phone से निकाल दिये, otherwise यह phone अगर overall दिखा जाए तो काफी impressive लग रहा है, अब आप बुलो के चलो यार सारी चीज़े अच्छी है, price point कितनी रहने वाल यह है, तो price point जो leaks के recording निकल का यह, यह phone जो आपका 35,000 से 37,000 के बीच में रहने वाल है, चूँकर अगर यह price point पर Samsung के जिसा यह quality के साथ में smartphone आता है, तो में नहीं खिया लेकिसे better deals आपको Samsung की तरफ से मिलेगी, तो all in all, आपको flagship grade की यह पर performance, flagship camera, flagship battery, flagship build quality, display वगरा, सारी चीज़े मिला के, अगर 35,000 रुपे तक के मिल जाता है, वो भी Samsung जिसे brand की तरफ से, जो कि कमाल की बात है, और market में धहमागा कर देगा, अगर 30,000 के असपास की price point पर यह आ जाता है, तो, पर क्या मुझे comment section ने बता है, और Samsung यह ब्रैंड को देखते वे 35,000, 36,000 के आसपास, फोन आपके हिसाफ से कैसा है, मुझे जरूर बताना नीचे मुझे comments में, सब्सक्राइब करें, तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मिलते आप से से एक लिए किसकी वीडियो में, जो तक के लिए, थैंक यू